का उद्गाटन करने के लिए पहुंचे हैं आज बहुत बहत पूंदन है नागपूर के लोगों के लिए एक के बाद एक नई परियोजनाओं की सौगात उनको मिल रही है महराष्ट समरिद्धी महामार्ग जिसके हम चर्चा कर रहे थे ये अब महराष्ट के लोगों के लिए खोल दिया गया है और इस महराष्ट समरिद्धी महामार्ग समरिद्धी महराष्ट के समरिद्धी के द्वार एक तरह से कहा जाए तो वो खोला है प्रधान मंत्री मंत्री एक नात्व शिंदे उनके साथ में केंद्रि मंत्री नितिन गटकरी राजपाल और तमाम जो दिगज नेता हैं वो महजूद है जिस तरह से हमने आपको बताया कि इस का शिलान्यास इस प्रोजेक्ट का प्रदार मंत्री नरेंज मोधी ने दिसंबर 2018 में किया था और अब इसका उद्गाटन किया है 701 किलोमीटर लंबा यह राजमार्ग है और आठ घंटे में नागपुर से शिर्डी पहुचा जा सकेगा इस राजमार्ग के जरिए तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से किस गती से इसका परिचालन हो सगागा एक राइड प्रदार मंत्री शायद देना चाहेंगे इस हाइवे की और फिलाल इस हाइवे पर कदम बढ़ाते हुए प्रदार मंत्री नरेंद्र मोदी उनके साथ में महाराष्ट के लगभग जो बीजेपी के तमाम प्रमुक नेता हैं वो भी मौजूद हैं मुख्यमंत्री उप्रमुख्यमंत्री राज्यपाल केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी और और यह देखिए यह एक जो रंगा-रंग कारिक्रम है वह भी रखा गया है तुद्धार मंत्री के स्वागत ने गोल नगाले के साथ में उनका स्वागत ही रहा रहा है पुद्धार मंत्री उन सब के बीच में स्वाइम पहुंचे हैं यह बड़ा निराला अंदाज है पुद्धार मंत्री का वह स्वाइम पहुंच जाते हैं ऐसे लोग को बीच पर उनका उत्सा जो है जो स्वागत करता है उनका उत्सा पर चरम पर पहुंच जाता है ठोगना हो जाता है जब वो देखे हैं कि उनके जो फास रह्मान है वो वहां पहुंचा देए